Hello everyone, Raman's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी रोस्टेड चिकन की रेसिपी, वो भी बिना तंदूर के, केवल गैस और पैन पर। इससे पहले हम आगे बढ़ें, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जो मेरे लेटेस्ट अपडेट हैं आप तक पहुंच सकें। चलिए आगे बढ़ते हैं रेसिपी की ओर। देखिए, एक बाउल मैंने दही लिए है। आपके पास अगर पूरी गाढ़ी दही अवेलेबल है तो आप वो भी ले सकते हैं। एक चम्मच मैंने लाल मिर्ची डाली है, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच गरम मसाला और ज़रा सा फूड कलर डाला है। साथ ही मैं एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। देखिए, जो हमारा मैरिनेशन है ये बनकर एकदम तैयार है। अब इसमें जो हमारे चिकन के पीसेस हैं, देखिए ये मैंने 700 ग्राम चिकन लिया है, ये मैं इसमें डाल देती हूँ। आधे से ज़्यादा मैंने लेग पीस लिए हैं। तंदूरी चिकन में लेग पीस ही बहुत अच्छा फ्लेवर देते हैं। देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि जो हमारा मसाला है वो सारे पीसेस में अच्छी तरीके से लग जाए। देखिए इस तरीके से मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अब इसे मैं ढककर एक घंटे के लिए रख रही हूँ। अगर आपके पास कम टाइम है तो आप आधे घंटे के लिए भी रख सकते हैं और अगर ज़्यादा टाइम है तो थोड़े ज़्यादा टाइम के लिए रखें। देखिए मैं ये ग्रिल पैन ले रही हूँ, आप चाहें तो नॉर्मल पैन भी ले सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर दिया था। अब जो ये हमारे लेग पीस है मैं इसमें रख दे रही हूँ। देखिए सारे पीसेस मैंने रख दिए हैं। इन्हें हम अच्छी तरीके से दोनों साइड से सेकने देंगे। कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए इसी तरीके से इसको लो फ्लेम पर सेकने देंगे। देखिए इसे टर्न कर लेते हैं। देखिए इसको सारों को मैं पीसेस को टर्न कर लेती हूँ। जब तक इसको मैं लो फ्लेम पर रख रही हूँ, इसे होने देते हैं, तब तक हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं। देखिए एक बाउल मैंने धनिया पत्ता लिया है और एक बाउल मैंने पुदीना लिया, एकदम फ्रेश पुदीना है, मिंट लीव्स। साथ ही इसमें मैं देखिए ज़रा सा अदरक डाल रही हूँ और चार हरी मिर्ची डाल रही हूँ। मैंने टेस्ट चटनी में और अच्छा फ्लेवर ऐड करने के लिए मैंने एक चम्मच जो नारियल का बुरादा आता है वो डाला है, आधा चम्मच मैंने नमक डाला है, जीरा पाउडर आधा चम्मच और ज़रा सा नींबू का रस। पीसने के बाद आप देख सकते हैं हमारी चटनी बनकर तैयार है। अब हम वापस पैन की तरफ आ जाते हैं।
हैं जो हमारा चिकन है, ये अच्छी तरीके से जो मसाला है पूरा चिकन पे कोट हो चुका है, आप देख सकते हैं। देखिए, पूरा मसाला जो हमारे चिकन पीसेस है उसके ऊपर लग चुका है अच्छी तरीके से। अब हम इसे निकाल लेते हैं। इसे निकालने के बाद हम एक स्टेप और फॉलो करेंगे जिससे हमारा जो चिकन है वो और क्रिस्पी और और टेस्टी लगेगा। देखिए, निकाल लेते हैं। इसी तरीके से ये सारे पीसेस निकाल लिए हैं मैंने। देखिए, पैन में ये जो बचे हुए पीसेस हैं मैं ये भी डाल रही हूँ। देखिए, ये जो बड़े बचे हुए पीसेस थे, देखिए तीनों पीस मैंने डाल दिए हैं। इसे भी हम अच्छी तरीके से दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। देखिए, आप देख सकते हैं इस तरीके से इसको सेकना है। ये देख सकते हैं आप पीसेस में, देखिए आप देख सकते हैं ये अच्छे से सिक रहे हैं। इसी तरीके से इसको दोनों साइड से सेकना है। जैसे ही हमारे ये पीसेस सिक जाएंगे, इसके बाद मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। इसी तरीके से जितने भी पीसेस, जितने आप तंदूरी चिकन जितना बनाना चाहते हैं, इसी तरीके से सेक के बना सकते हैं। देखिए, ये भी सिक चुका है, इसे भी मैंने ये सारे पीसेस निकाल लिए हैं। अब इसे और अच्छा फ्लेवर देने के लिए, बाहर से और क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने एक जाली रख ली है गैस पे। आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप नॉर्मली ऐसे भी गैस पे इसको सेक सकते हैं। जब हम गैस पे इस तरीके से उसको सेकते हैं तो ये बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। आपने रेस्टोरेंट या रोड साइड देखा होगा कि लोग इसको लंबे तंदूर में चिकन के पीसेस को लगाकर अच्छी तरीके से सेकते हैं। हमारे पास तंदूर अवेलेबल नहीं है तो हम नॉर्मल हमारे जो गैस स्टोव है उस पर इस तरीके से सारे पीसेस को एक एक कर कर सेक लेंगे। देखिए, इस तरीके से मैं जितने भी पीसेस हैं सारे पीसेस को अच्छी तरीके से सब त, सब साइड से सेक लूँगी। देखिए, इस तरीके से मैंने सारे पीसेस सेक लिए हैं और जो है हमारे चिकन है रेडी है। इसे मैंने लच्छा प्याज और जो चटनी मैंने आपको दिखाई थी उसके साथ सर्व करा है। साथ ही इसमें थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल करा है। देखिए, जो हमारा तंदूरी चिकन है, टेस्टी सॉफ्ट तंदूरी चिकन बनकर तैयार है, वो भी एकदम कम ऑयल के साथ। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब।